हेलो गाइस, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम एक ज़बरदस्त टॉपिक लेके आए हैं, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का bailment के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, जो कि सेक्शन 148 ऑफ इंडियन कॉन्ट्रैक्ट के अंदर डिफाइन किया गया है। इसके अंदर सेक्शन 148 के अंदर दो टर्म आते हैं, इसको टर्म को देख लेते हैं और फिर इसके डेफिनेशन की तरफ बेयर एक्ट में चलेंगे हम लोग। देखिए, बेलर होता है और दूसरा जो दूसरा टर्म है वो बेली होता है। बेलर वो पर्सन होता है जो गुड को डिलीवर करता है, ठीक है ना, जो गुड्स को डिलीवर करता है। बेली वो पर्सन होता है जिसको गुड्स मिलने होते हैं, जिसको बेलर डिलीवर करता है। तो इसका अगर जानेंगे तो the person delivering the goods is called the bailer and the person to whom they are delivered is called the bailee. Bailee जिसको मिला गुड वो बेली है और जिसने गुड को डिलीवर किया वो बेलर है। तो 148 का हम एक बार बेयर एक्ट रीड कर लेते हैं, फिर उसके हिसाब से हम केस लॉ के हिसाब से चलेंगे। तो देखिए bailment क्या है? Bailment is the delivery of goods by one person to another person. देखिए ए एक पर्सन है, बी एक पर्सन है, ठीक है ना। बी जो है कुछ गुड डिलीवर कर रहा है, ए जो है गुड कुछ डिलीवर कर रहा है बी को, तो यहाँ बी ए जो है बेलर हो गया, बी जो है बेली हो गया, ठीक। एक पर्सन से दूसरे पर्सन में पोजीशन जो है चेंज हो रहा है यहाँ पर, ठीक। फॉर सम पर्पस, यहाँ पर कुछ पर्पस होगा। अगर ए से बी ने बाइक मांगी तो कुछ पर्पस होगा मांगने का, उनके बीच में कुछ थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट दे सेल, उनके बीच में एक छोटा सा कॉन्ट्रैक्ट होगा, ठीक है, तुम मेरे को पेट्रोल भरवा के वापस दे देना। When the purpose is accomplish, अगर पर्पस पूरा हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है, बी रिटर्न और otherwise dispose according to direction of the person delivering them. तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ए ने कुछ गुड्स बी को डिलीवर कर दिया, ठीक है ना, ये बेली हो गया और ये बेलर हो गया। ए ने कुछ डिलीवर बी को किया और कहा कि यूज़ हो जाए तो ये मेरे को वापस कर देना, और कुछ ऐसा गुड्स होगा तो कुछ इस ऐसा गुड्स होगा तो ए कहे, उस केस में ए कहेगा कि ठीक है इसका यूज़ करके तुम इसे फेंक देना या फिर इसको डिस्पोज कर देना। तो उसके अकॉर्डिंग चलना, बेलर के हिसाब से चलना है बेली को, ठीक है ना। तो ये 148 में दिया गया है, आप इसे एक बार रीड आउट कर लें। असेंशियलिटी की बात करते हैं 148 सेक्शन का। तो क्या असेंशियल है? असेंशियल में क्या सफिशिएंट ग्राउंड है जिसके अंदर bailment माना जाएगा? Delivery of goods for some purpose. देखिए डिलीवरी ऑफ गुड्स इंपॉर्टेंट है, delivery of goods are very important, ठीक है ना। सेकेंड जो है return of the goods after the purpose is achieved, ठीक है ना। रिटर्न ऑफ गुड, गुड्स को रिटर्न करना है आपको अगर पर्पस अचीव्ड हो गया या जिस कंप्लीशन के लिए आपने लिया था वो आपको पूरा हो गया तो आपको वो वापस कर देना, या फिर बेलर के अकॉर्डिंग, बेलर कुछ भी बोले उसको तोड़ फोड़ के फेंकना है, उसको डिस्पोज करना है, उसके अकॉर्डिंग आप वर्क करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो अब इसके ऊपर केस लॉ की बात करते हैं।
एक और दोस्तों एक टर्म आता है सेक्शन 149 में, उस टर्म का नाम है कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी और सिंबॉलिक डिलीवरी। ये वो डिलीवरी होता है जिसके अंदर पोजीशन तो नहीं मिलता, जो ऑनर होता है, जो बेलर होता है, पोजीशन तो नहीं मिलता, बट वो बेलर माना जाता है और जो उसको होल्ड करता है वो बेली माना जाता है। अब चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं। वन, सेक्शन 149 के अंडर क्या कहा गया है, तो देखिए ए और बी दो यहाँ पर पर्सन है। तो ए जो है इसकी, ए अपनी बाइक सेल करना चाहता है दस हज़ार रुपये में, बी जो है एग्री है बाइक सेल कर, बाइक बाय करने के लिए। तो इसने बाइक बी ने बाय कर लिया, ठीक। तो यहाँ पर बी ने बाय बाइक जो है बाय कर लिया, बट बी का कंडीशन है कि एक महीने बाद मैं आपसे ये बाइक लूँगा, आप मेरे से पैसे ले लो, ठीक है ना। बी ने कंडीशन दे दिया, तो ए ने जो है यहाँ पर दस हज़ार रुपये ले लिए बी से, ठीक। जब दस हज़ार रुपये ले लिए तो यहाँ पर पोजीशन ट्रांसफ़र नहीं हुआ, देख रहे हैं ना आप, एक्चुअल डिलीवरी नहीं हुआ, ये कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी हुआ, ये सिंबॉलिक डिलीवरी हुआ। बी ए ने सेल कर दिया बी को बाइक, बट बी ने वो डिलीवरी नहीं लिया, उससे कहा कि एक महीने में बाद लूँगा। तो इस केस में क्या है, बी बेलर हो जाएगा, ठीक है ना, और ए जो है बेली बन जाएगा, जबकि ए के पास ही पोजीशन है फिर भी वो बेली बन जाएगा, ठीक। अब इसके बाद एक अच्छा केस लॉ आता है, उस केस लॉ के बारे में आप डिस्कस करते हैं। केस का नाम है jagdish chandra Trikha. जो दोस्तों मेरा नोट्स बने हुए हैं मैं उसके अकॉर्डिंग चल रहा हूँ, ठीक है ना। और jagdish chandra Trikha पं, PNB Punjab National Bank AIR 1998 Delhi का ये केस लॉ है, बहुत इंपॉर्टेंट केस लॉ है। इसका साइटेशन आप लोग बुक खोल के देख लीजिए एक बार, ठीक है। इस केस के फैक्ट और आ, इसके ऑब्जर्वेशन को बात कर। तो jagdish chandra Trikha versus PNB bank के केस में क्या हुआ था कि जो प्लेंटिव के फादर थे उन्होंने पीएनबी बैंक के ब्रांच जो कि पेशावर में, आज का जो पाकिस्तान है आज़ादी से पहले अब पाकिस्तान के अंदर पड़ता है, वहाँ पर उन्होंने 480 तोला समथिंग एक बॉक्स, 480 तोला जो है सोना का भर के एक बॉक्स वहाँ पर जमा किया था पीएनबी बैंक के अंदर। फिर जब उनके बेटे ने उसको जो है ट्रांसफ़र करवाना चाहा इंडिया के अंदर, तो पेशावर से जो है जब बॉक्स अच्छे से पैकिंग करके उनके प्लेंटिव के फादर ने पैक किया था अपने हाथों से वो बॉक्स, और अच्छे खासे रैप्ड में था। उसके बाद उसको ट्रांसफ़र किया गया लाहौर के ब्रांच में, फिर लाहौर के बाद वो दिल्ली के ब्रांच में ट्रांसफ़र हुआ। जब दिल्ली के ब्रांच में ट्रांसफ़र हुआ तो उन्होंने पाया कि उनके जो बॉक्स है उसके ऊपर जो रैपर था वो रैपर पूरी तरह से अलग था और वो बॉक्स लॉक भी नहीं था। तो इस केस में क्या हुआ, प्लेंटिफ ने केस किया कि इसके अंदर सोना वगैरह नहीं है, उसके अंदर जो ज्वेलरीज थी वो ज्वेलरीज नहीं है। उसको केस करने के बाद उन्होंने अमाउंट बताया कि three lakh seventy two thousand something जो है अमाउंट जो है, अ, अमाउंट का मेरा वैल्यू बनता है सोने का। तो कोर्ट ने हेल्ड किया कि द-, यहाँ पर जो बेली है वो बैंक है, ठीक है ना, बैंक जो है वो बेली है और बेलर जो है जिसने वहाँ पर जमा किया अपने सामान को, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो बेली जो बैंक है वो लायबल होगा और वो तीन लाख बहत्तर हज़ार चार सौ समथिंग जो भी रुपए बनेंगे, अ, वैल्यू बनेगा ज्वेलरी का, वो प्लेंटिफ को मिलेगा with interest twelve percent per annum के हिसाब से। नेक्स्ट केस दोस्तों आता है, बहुत इंपॉर्टेंट केस है, अल्तजेन वर्सेस निकोलस, बहुत इंपॉर्टेंट केस है। ये केस लो है अट्ठारह सौ चौरानवे का, इंग्लैंड का क्वीन बेंच का केस है, ठीक है ना। इस केस के अंदर क्या होता है कि एक, अ, एक रेस्टोरेंट होता है, रेस्टोरेंट के अंदर जो है प्लेंटिफ जाता है तो डिनर के लिए जाता है वहाँ पर, और बिना पूछे उसके कोट को लेने के लिए एक वेटर आ जाता है और उस, उस कोट को वेटर लेके कहीं पर हैंग कर देता है, ठीक है ना, टांग देता है। फिर उसके बाद जब वो डिनर उसकी फिनिश हो जाती है प्लेंटिफ की, तो वो जाता है तो कोट देखता है कि कोट है ही नहीं जहाँ पर उसने हंग किया था कोट को। जब कोट को नहीं पाता है तो वहाँ पर वो क्लेम करता है अपने अमाउंट को कोर्ट के अंदर और वो उसको, अ, जो है अमाउंट मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पर बेली जो होता है, बेली वेटर होता है या फिर जो डिफेंडेंट है वो बेली होता है यहाँ पर, और बेलर जो होता है जिसने कोर्ट दिया था जो कि प्लेंटिफ था इस केस के अंदर, ठीक। और इसके बाद एक और है यहाँ पर हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट केस लॉ है इंडियन मार्केट का, मतलब इंडिया के अंदर का केस लॉ है कालिया। अगर ये केस नहीं पढ़ा तो आप लोगों ने कुछ नहीं पढ़ा। Kaliaporumal Pillai वर्सेस विशाखा लक्ष्मी, ठीक है ना, विशा, विशाला, बिल, विशालाक्षमी, बिल, बिलासलक्ष्मी, साउथ इंडियन नाम है कुछ, ठीक है ना। और ये कब हेल्ड हुआ था, A I R nineteen thirty eight Madras. ना जाने इस केस को हम लोगों ने कितने बार लिखा होगा, ठीक है दोस्तों। इस केस के फैक्ट और साथ ही साथ इसके, अ, जो भी जजमेंट हुआ था उसको देख लेते हैं हम लोग। तो दोस्तों Kaliaporumal Pillai वर्सेस विशाखा लक्ष्मी का जो केस लॉ है इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है, इस केस में क्या हुआ, इसका फैक्ट हम केस का जाने तो एक महिला होती है, महिला जो है डेली जाती है गोल्ड स्मिथ की दुकान पर जाती है, ज्वेल शॉप पे जाती है और वो अपने पुराने जो ओल्ड ज्वेल्स होते हैं उसको मेल्ट करवा के नए ज्वेल्स में कन्वर्ट करवाती है, ठीक है ना। डेली ऐसा करती है और वो कन्वर्ट करवा के उसके पास एक बॉक्स होता है, बॉक्स के अंदर रख देती है और उस बॉक्स को बंद करके उसकी की अपने साथ लेके चली जाती है और उस बॉक्स को जो है ज्वेल्स की शॉप पे ही छोड़ देती है। बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ज्वेल्स के शॉप पे छोड़ देती है। तो एक रात को ज्वेलरी दुकान में चोरी हो जाता है। चोरी होने के बाद उसका ये बॉक्स भी चोरी हो जाता है, उसके बॉक्स के अंदर के सारी चीज़ें भी चोरी हो जाते हैं। तो वो क्लेम करती है, कोर्ट के अंदर सू करती है कि मेरा यहाँ सारे बॉक्स वगैरह चोरी हो गए, मेरे गोल्ड्स वगैरह सारे ज्वेल्स चोरी हो गए, तो लाइबल कौन होगा इसके लिए। तो यहाँ पर कोर्ट हेल्ड करता है, मद्रास हाई कोर्ट हेल्ड करता है कि आपने जो है पोजेशन जो है अपने पास रखा था, जब ऑनर की पोजेशन जो है खुद के पास रहेगा तो वो bailment नहीं माना जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि उन्होंने अपने बॉक्स को लॉक करके उसकी की जो है अपने पास औरत ने रखा था, तो वहाँ पर कोई बेलर और बेली नहीं होगा, यानी कि, अ, जो औरत है ना ही वो बेलर माना जाए मानी जाएगी और जो, जो गोल्ड स्मिथ है ना ही वो बेलर, बेली माना जाएगा, क्योंकि वहाँ पर पोजेशन जो है ऑनरशिप जो है वो औरत के हाथ में था, जो की था वो औरत के हाथ में था। तो यहाँ पर, अ, जो डिफेंडेंट है लाइबल नहीं होगा इस केस लॉ में। ऐसी केस लॉ, ऐसी, अ, जो है हमारे जो लॉकर होते हैं उससे रिलेटेड भी केस लॉ कुछ इसी तरीके से होते हैं कि ऑनर जो है वो लाइबल माना जाता है, ठीक है ना, वहाँ पर डिफेंडेंट लाइबल नहीं माना जाता। एक है बहुत इंपॉर्टेंट केस लॉ है कि, अ, केस देखने से पहले हम उसके बारे में पढ़ लें, क्या bailment जो है बिना कॉन्ट्रैक्ट के हो सकता है क्या? बहुत इंपॉर्टेंट है bailment विदाउट कॉन्ट्रैक्ट, क्या विदाउट कॉन्ट्रैक्ट का bailment हो सकता है? तो यहाँ पर एक केस लॉ आता है, मैं आपको बता, तो दोस्तों इस केस में दो है, अ, दो जो है वे है। पहला वे है कि कुछ केसेस में जो है विदाउट कॉन्ट्रैक्ट bailment हो सकता है, जैसे कि कुछ गुड्स वगैरह आपको मिल गया तो उस केस में हो सकता है। लेकिन एक और केस आता है यहाँ पर Ram Gulam versus government of UP AIR 1950 का केस लॉ। इसके अंदर बताया गया है कि bailment जो है विदाउट कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो सकता। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने, आ, अपना जो है इसको ऑब्जर्व किया और बोला कि एक व्यक्ति का जो है फैक्ट क्या है इसका, एक व्यक्ति का कुछ सामान गुम जाता है और वो सामान मिल जाता है पुलिस को, पुलिस जो है उसे मलखाने में रख देती है, जो उनका मलखाना होता है जहाँ पर सामान रखते हैं फाइंडर गुड्स को, तो वहाँ पर रख देती है। फिर वहाँ से दोबारा चोरी हो जाता है वो गुड, तो जब वो व्यक्ति को पता चलता है कि मिला हुआ गुड दोबारा पुलिस के मलखाने से चोरी हो गया, तो वो, अ, केस सू करता है इलाहाबाद हाई कोर्ट में। तो वहाँ पर कोर्ट डिसाइड करती है कि यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ bailment का, और पुलिस ने जो है अपनी ड्यूटी डिस्चार्ज कर चुके थे जब वो मलखाने में उस सामान को रखा था, तो यहाँ पर कोई bailment नहीं माना जाएगा और स्टेट लाइबल नहीं होगी आपके किसी भी खोई हुई चीज़ को मिलने के बाद अगर वो दोबारा खो जाती है तो।
ठीक है दोस्तों, ये पार्ट वन था। पार्ट टू में जल्दी बे-, Bailment और प्लेज को पूरा करते हुए बनाऊंगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद जय भारत। कोरोना के टाइम में आप लोग घर पे रहें, सचेत रहें, सजग रहें।